हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं artificial methods of vegetative reproduction के बारे में। पिछले लेक्चर्स में हम Vegetative reproduction क्या है ये पढ़ चुके हैं और इसके हमने पढ़े थे दो टाइप होते हैं, एक होता है नेचुरल और एक होता है आर्टिफिशियल। नेचुरल हम पढ़ चुके हैं, आज हम पढ़ेंगे artificial methods. तो चाहे आर्टिफिशियल मेथड हो Vegetative reproduction का प्लांट्स में या फिर नेचुरल मेथड हो, ये क्यों पॉसिबल है? क्योंकि जो प्लांट सेल्स होते हैं वो टोटीपोटेंट होते हैं, यानी उनमें टोटीपोटेंसी की पावर होती है। इसी वजह से Vegetative reproduction प्लांट्स में पॉसिबल होता है। अगर हम इसको डिफाइन करें कि इस हमारा जो टॉपिक है इसका क्या मीनिंग है, तो हम कह सकते हैं कि टेक्निक या मेथड्स, टेक्निक और methods which are carried by humans to produce plants vegetatively. Okay, तो these are the techniques or methods done by or carried by human beings to produce plants vegetatively. Means ऐसे टेक्निक्स, ऐसे मेथड जो कि मनुष्य यूज़ करता है, मनुष्य करता है ताकि वो प्लांट्स को वेजिटेटिवली रिप्रोड्यूस करवा सके। अच्छा, अब ये चार टाइप के होते हैं, तो एक एक करके हम इनके बारे में पढ़ेंगे। पहला है कटिंग। कटिंग क्या होता है? जनरली इसमें आपने, आपने इन जनरल भी सुना होगा कि हमने प्लांट की कटिंग लगाई थी वाली, इसलिए इतना ये जल्दी बढ़ गया, या फिर आपने इन जनरल भी कटिंग वर्ड सुना होगा प्लांट्स के केसेस में। तो ये बहुत ही सिंपल मेथड होता है प्लांट्स को प्रोड्यूस करने का। और इसमें जनरली जो कटिंग यूज़ होती है वो होती है स्टेम या रूट। तो स्टेम कटिंग और रूट कटिंग जनरली यूज़ होती है। तो ये लगभग जो भी आपने प्लांट सेलेक्ट किया उसमें से आप 20 से 30 सेंटीमीटर स्टेम या रूट की, रूट का टुकड़ा आप काट लेंगे और उसको आप ज़मीन में गाड़ देंगे ताकि उसमें से एक बाद कुछ टाइम के बाद एक नया प्लांट उसमें से डेवलप हो पाए। तो ऐसे कौन से प्लांट्स हैं जिनकी आप रूट कटिंग ले सकते हैं, जिनकी आप रूट कटिंग करते हैं? इसमें आपका आ गया जैसे लेमन, उसके बाद है टैमरिंड यानी इमली, फिर है ब्लैकबेरी, और फिर है रास्पबेरी। ये जानने, ये ये जो एग्जाम्पल्स हैं वो ज़रूरी हैं क्योंकि एग्जाम्स में पूछते हैं कि इसमें से कौन से प्लांट हैं जिसकी आप स्टेम कटिंग कर सकती हैं, इसमें से कौन से प्लांट हैं जिनकी आप रूट कटिंग कर सकते हैं। स्टेम कटिंग किस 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 प्लांट की कर सकते हैं आप? रोज़ हो गया, उसके बाद क्रॉटन है, शुगर केन है, टैपोइका है। उसके बाद आप स्टेम कटिंग, इनफैक्ट आप लेमन की भी स्टेम कटिंग लगा सकते हैं, तो लेमन की रूट कटिंग भी हो सकती है और स्टेम कटिंग भी हो सकती है। इसके बाद चाइना रोज़ है। तो ये एग्जाम्पल्स आपको ध्यान देने हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और आपने बोगनविला का नाम सुना होगा, तो बोगनविला की भी आप स्टेम कटिंग लगा सकते हैं। इसके अलावा कॉफ़ी, ग्रेप, तो ये वो प्लांट्स हैं जिनकी आप स्टेम कटिंग लगा सकते हैं। तो जनरली हमने कटिंग में पढ़ा कि स्टेम कटिंग की कटिंग जो है या तो स्टेम की लगेगी या रूट की लगेगी, लेकिन एक प्लांट है सेंसेवीरिया, तो ये जो सेंसेवीरिया प्लांट है इसकी आप लीफ कटिंग लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये हुआ कटिंग। अब दूसरा है layering, दूसरा मेथड है layering. layering में क्या होता है कि जो भी प्लांट है आपका, तो उसका ट्विग यानी उसकी ब्रांच को आप बेंट करके उसको सॉइल के अंदर आप दबा देते हैं। तो जैसे अगर ये कोई प्लांट है, इसकी आपने ट्विग ली, इसकी ब्रांच ली और इसको बेंट किया, इसको आप झुका के ज़मीन के, ये ज़मीन है, इसके नीचे आप डाल देंगे, राइट। तो जो ये हमारी जो पार्ट हमने प्लांट का बेंट किया, इसको हम बोलते हैं लेयर। लेयर वो पार्ट है जो आप ज़मीन के नीचे गाड़ेंगे, दबाएंगे। इसको दबाने से पहले एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप इसमें छोटा इंसीजन भी लगाएंगे, इसको थोड़ा सा छिल लेंगे, थोड़ा सा इसको काट लेंगे, इंसीजन लगाएंगे इस लेयर में दबाने से पहले। उसके बाद जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं आप इसमें डाल सकते हैं यहाँ पर सॉइल में। और कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे कि जो ये पार्ट है जिसको हम लेयर बोल रहे हैं, जिसको हमने मिट्टी के नीचे दबाया है, इसमें से रूट्स निकलेंगी और फिर आप इस पार्ट को यहाँ से मेन प्लांट से इस ब्रांच को आप काट दीजिए, क्योंकि अभी नए प्लांट और इसको दूसरी जगह आप इसको प्लांट कर देंगे। तो इस तरीके से layering की जाती है। तो कौन से प्लांट्स हैं जिसमें layering पॉसिबल है? ये हैं जैस्मीन, स्ट्रॉबेरी ग्रेप वाइन और चेरी। तो ये वो प्लांट्स हैं जिसमें layering के थ्रू Vegetative reproduction किया जाता है। अब है तीसरा मेथड है ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग क्या है? ग्राफ्टिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसमें कि आप दो प्लांट के पार्ट्स को आप जॉइन करते हैं, ठीक है। तो दो अलग-अलग प्लांट्स के पार्ट आप लेंगे और उनको जॉइन करेंगे जिससे कि आपको एक प्लांट, एक कंपोजिट प्लांट मिल सके। तो यहाँ पर हम दो प्लांट यूज़ कर रहे हैं, लेकिन इस, ये उन्हीं प्लांट्स में सक्सेसफुल है, एफिशिएंट है, जो कि क्लोजली रिलेटेड होंगे, जो कि आपस में क्लोजली रिलेटेड हैं, और दूसरा कि जिनमें वैस्कुलर कैम्बियम होगी। वैस्कुलर कैम्बियम आपको पता है कि ये वैस्कुलर कैम्बियम <coughs> जो है जाइलम और फ्लोएम जनरेट कर सकती है, जो कि प्लांट्स के एसेंशियल पार्ट्स हैं वास्कुलर सिस्टम के। तो इसमें दो, दो प्लांट्स यूज़ हो रहे हैं। तो जो प्लांट जिसका कि रूट सिस्टम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है उसको आप बेसल पार्ट की तरह यूज़ करेंगे, यानी वो रूट वो, वो नीचे रहेगा, और इस पार्ट को हम बोलेंगे स्टॉक या स्टंप। और जो प्लांट ऊपर रहेगा जिसको आप ग्राफ्ट करेंगे स्टंप, इस स्टॉक या स्टंप के ऊपर, उसको हम बोलते हैं स्कियोन। ये जनरली वो प्लांट होता है, आप उस, अ, प्लांट को स्कियोन के फॉर्म में यूज़ करते हैं जि-, जिसमें कि सुपीरियर करेक्टर्स या डिज़ायर्ड करेक्टर्स होते हैं। तो क्या करते हैं हम, जो पा-, जो प्लांट हमको स्टॉक या स्टंप के उसमें हम ले रहे हैं, हम उसको 20 to 30 centimetre above the ground हम उसकी शूट को काट देंगे, और इसमें अगर कोई भी लीफ या कोई भी बर्ड प्रेजेंट होगी उसको भी हम रिमूव कर देंगे। उसके बाद हम स्टॉक में, ये जैसे हमारा हमने एज अ स्टॉक लिया और इसमें कॉम्प्लीमेंट्री कट लगाएँगे, ठीक है। वो कॉम्प्लीमेंट्री कट कैसा भी हो सकता है, एक ऐसा कट दोनों में जो कि एक दूसरे में फिक्स हो जाए। उसके बाद आप क्या करेंगे, इसे थ्रेड से आप बांध देंगे टाइट से, और क्या करेंगे कि इसमें आप ग्राफ्टिंग, अम, ग्राफ्टिंग, अ, वो आता है, जेल आता है या ग्राफ्टिंग वैक्स आती है, ग्राफ्टिंग वैक्स से आप इसको बाहर से इसको कवर कर देंगे। तो आप इसको थ्रेड से बांध के इसमें क्या लगा देंगे, ग्राफ्टिंग वैक्स लगा देंगे ताकि इसमें कोई भी इन्फेक्शन ना जा सके। तो ऐसे कौन से प्लांट्स हैं जिनकी हम ग्राफ्टिंग कर सकते हैं? Mango, guava, apple, rubber plant, और पियर। इसमें आप देखते हैं कि ज़्यादा फ्रूट वाले प्लांट्स हैं, ठीक है। अब ग्राफ्टिंग भी चार टाइप की होती है। पहली होती है tongue grafting. Tongue grafting, tongue grafting क्या होती है कि इसमें जो स्टॉक होगा और जो स्कियोन होगा वो ऑलमोस्ट उनका डायमीटर सेम रहेगा और हम उनमें ऑब्लिक कट लगाएंगे, हम उनमें ऑब्लिक कट लगाएंगे। साथ में हम उस जो हम उसको हम उसको ऑब्लिकली काटेंगे या स्लोपिंग कट लगाएंगे उसमें, और उसमें हम बीच में एक नॉच इस कट के बीच में हम रखेंगे, इस कट के बीच में हम एक नॉच रखेंगे। ये है नॉच, और ये नॉच इसलिए होती है ताकि टू इंश्योर परफेक्ट फिक्सिंग, ताकि ये परफेक्टली एक दूसरे से फिक्स हो सके। तो ये है टंग ग्राफ्टिंग। दूसरा है वेज ग्राफ्टिंग। वेज ग्राफ्टिंग में क्या होता है, इसमें भी जो स्टॉक होगा और जो स्कियोन होता है वो एक ही, लगभग एक ही डायमीटर के होते हैं, और जो स्टॉक होता है हम उसमें जो स्टॉक होगा उसमें हम एक वी शेप का कट देंगे, स्टॉक में हम वी शेप का कट देंगे, और जो हमारा स्कियोन होगा उसमें हम, उसमें हम वेज कटिंग करेंगे, ठीक है। It is cut like a wedge, scion is cut like a wedge, फिर ये एक दूसरे में फिक्स हो जाएंगे। तो ये हो गया वेज ग्राफ्टिंग। तीसरा है क्राउन ग्राफ्टिंग। क्राउन ग्राफ्टिंग में क्या है कि इसमें जो स्टॉक और स्कियोन होता है वो अलग-अलग डायमीटर के होते हैं, और क्या होता है कि जो स्टॉक होता है उसका डायमीटर ज़्यादा होता है, और इसके ऊपर आप नंबर ऑफ स्कियॉन्स लगा सकते हैं, जितने भी आपको स्कियॉन लगाने हैं सेपरेट सेपरेट जितने भी इसमें आ सकें प्रॉपरली उनको आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो एक सिंगल स्टॉक के ऊपर हमने, अ, काफ़ी स्कियॉन हम इसके ऊपर ग्राफ्ट कर सकते हैं। ये हो गई क्राउन ग्राफ्टिंग, क्योंकि एक क्राउन एक ताज के फॉर्म में है। लास्ट है साइड ग्राफ्टिंग। साइड ग्राफ्टिंग क्या है, इसमें भी जो स्कियॉन होगा, जो स्टॉक होगा उसका और स्कियॉन का डायमीटर क्या होता है, अलग-अलग होता है, और किसका डायमीटर ज़्यादा होता है, स्टॉक या स्टम्प का डायमीटर ज़्यादा होता है। लेकिन इसमें हम लेटरल साइड कट लगाते हैं और हर एक कट पर आप एक स्कियॉन जो है ग्राफ्ट कर सकते हैं। तो ये चार टाइप की ग्राफ्टिंग है, tongue grafting, wedge grafting, crown grafting and side grafting. तो ये थर्ड मेथड है ग्राफ्टिंग किसका, आर्टिफिशियली, आप जिससे plant, artificial method to to produce plant, vegetative reproduction का। अब है लास्ट गूटी।
गूटी को हम एयर layering भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि इसमें आप जो भी प्लांट आपने सेलेक्ट किया उसकी आप एक हेल्दी ब्रांच लेते हैं जिसमें कि लीव्स हों, जिसमें आप देख आप आपने प्लांट लिया उसमें बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, तो कुछ ब्रांचेस ख़राब होती हैं, कुछ ब्रांचेस अच्छी होती हैं। तो जो हेल्दी लीफ बियरिंग ब्रांच है उसको आप इसमें सिलेक्ट करेंगे और जैसे प्लांट है इसकी आपने एक ब्रांच ये सिलेक्ट कर ली, तो उसके बाद आप इस ब्रांच जो आपने ब्रांच सेलेक्ट करी है उसमें आप दो से पाँच सेंटीमीटर का जो बार्क है उसको आप रिंग फॉर्म में हटा देंगे। और ये कहाँ पर करेंगे, इस ब्रांच के बेसल पार्ट में, जहाँ पर इसका बेसल पार्ट होगा, बेस होगा लगभग, वहाँ पर आप दो से पाँच सेंटीमीटर बार्क को एक रिंग फॉर्म में आप उसको हटा देंगे। उसके बाद ये जो एरिया होगा वो खुल जाएगा, ठीक है। तो इसको आप एक मिक्सचर से कवर करेंगे जिसको हम ग्राफ्टिंग क्ले बोलते हैं। और इस ये ग्राफ्टिंग क्ले में दो पार्ट क्ले का होता है, एक पार्ट काउ डंग का होता है। ये जो मिक्सचर है इसमें वाटर होता है और इसमें हे होती है, फाइनली कट हे होती है, और इसमें आप कॉटन ले सकते हैं या फिर मॉस ले सकते हैं। इस कॉटन या मॉस का क्या काम है, जो भी वाटर है उसको ये होल्ड रखेगी, <coughs> उसको ये एब्जॉर्ब करके होल्ड करके वहाँ पे रखेगी। उसके बाद इस मिक्सचर को आप यहाँ पर लगा देंगे जहाँ से आपने बार्क हटाई है, और फिर आप इसको एक पॉलीथीन से कवर करके कवर कर देंगे ताकि इसमें से डेसिकेशन ना हो, पानी बाहर को ना उड़े और ये सूखे नहीं। और इन्फेक्शन, दूसरा काम क्या होगा कि इस जो आप कवर करेंगे कि ताकि इसको इन्फेक्शन भी इसमें ना जा सके। तो उसके बाद आप देखेंगे लगभग एक से तीन महीने के बाद जो ये एरिया है यहाँ पर छोटी-छोटी रूट्स डेवलप हो जाएंगी और फिर आप इस पार्ट को कट करके क्या कर सकते हैं, दूसरी जगह प्लांट कर सकते हैं। तो ये थे चार methods of vegetative reproduction artificial. <clears throat> क्या क्या थे? पहला हमने पढ़ा था कटिंग, दूसरा हमने पढ़ा layering, तीसरा हमने पढ़ा ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग में भी हमने चार टाइप की ग्राफ्टिंग पढ़ी थी, और चौथा हमने पढ़ा गूटी या जिसको हम एयर layering भी बोलते हैं। तो अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.